Hello guys, welcome back, this is Sakshi. तो आज हम बात करने वाले हैं एक थाईलैंड की horror series school tales the series की, जो कि रिलीज हुई थी 2022 में। इसमें आठ छोटे छोटे से एपिसोड हैं जो कि आपको काफी पसंद आने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिना किसी देरी के। अब चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो इसके पहले एपिसोड का नाम है सेवन ए एम। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें विटाया को दिखाया जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा टेंशन में था और वो अपने दोस्त क्यू को बताता है कि उसकी बुक को किसी ने चोरी कर लिया है और वो डरते हुए अपनी क्लास में पहुंचता है और अपनी बुक को बहुत ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी बुक उसे नहीं मिलती। और तभी हम देखते हैं कि स्कूल का टाइम रुक जाता है और एक स्पिरिट विटाया पर हमला करके उसको मार देती है। इसके बाद सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और सभी लोग अपनी क्लास में होते हैं। अटेंडेंस के समय विटाया का नाम तो आता है, लेकिन उनको पता ही नहीं होता कि इस नाम का लड़का कभी उनकी क्लास में पढ़ता था, क्योंकि विटाया की सारी मेमोरीज उनकी मिट जाती हैं। इसके बाद हमें बताया जाता है कि क्लास सिक्स फोर में किसी की स्पिरिट है जो सुबह बोर्ड पर एक बुक का नाम लिखती है और अगर कोई भी स्टूडेंट उस बुक को लाना भूल जाता है तो उसकी मौत हो जाती है और उस स्टूडेंट की मेमोरी हर किसी के दिमाग से गायब हो जाती है। अब इसके बाद हमें क्यू को दिखाया जाता है जो कि स्कूल के पास ही रहता है, इसलिए बाकी स्टूडेंट ने उसे ये काम दिया था कि वो हर रोज सुबह जल्दी आएगा और बुक का नाम हर रोज स्टूडेंट को भेज देगा। लेकिन इतना सब कुछ करने के बाद भी बाकी के स्टूडेंट्स उसे हमेशा बुली ही किया करते हैं और अगर क्यू ऐसा करने से मना भी करता है तो कोई भी उसके जगह आने को तैयार ही नहीं होता और इसीलिए क्यू सोचता है कि अब वो उन लोगों की मदद नहीं करेगा और वो अगले दिन किसी को भी फोटो शेयर नहीं करता, जिससे सभी लोग परेशान हो जाते हैं। और तभी क्यू को टैन का मैसेज आता है, लेकिन वो टैन को पसंद करता है और यहाँ पर टैन के कहने पर वो क्लास में जाकर सबको उस बुक का नाम शेयर कर देता है। लेकिन क्यू के लेट करने की वजह से कुछ स्टूडेंट्स उस पर गुस्सा करने लगते हैं और उसे सुबह सात बजे से पहले ही स्कूल आने के लिए कहते हैं, लेकिन उसे डर था कि कहीं उसकी मौत ना हो जाए और बहुत से लोगों को क्लास में उस घोस्ट वाली बात पर यकीन नहीं होता और क्यू उन्हें कहता है कि अगर उन्हें इस बात पर भरोसा नहीं है तो फिर बेंच पर विटाया का नाम कैसे आया और स्टूडेंट लिस्ट में भी उसका नाम है। उसके बाद अगले दिन क्यू क्लास में जल्दी आता है और वीडियो रिकॉर्ड करता है और तभी क्यू को लगता है कि कोई स्पिरिट उस पर हमला कर रही है और वो नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है। और फिर जब उसे होश आता है तो टैन उसके सामने होती है और टैन उसे बताती है कि उस पर किसी ने हमला नहीं किया बल्कि वो खुद ही अपना गला दबा रहा था। उसके बाद हम देखते हैं कि ऑन के बैग से बुक चोरी हो जाती है और वो क्यू को बताता है कि वो बुक लेकर आया था लेकिन अब उसकी बुक नहीं मिल रही है। और फिर वो दोनों मिलकर बुक ढूंढते हैं और ऑन को उसकी बुक उसके बेस्ट फ्रेंड वान के बैग से मिलती है। वान बताता है कि ये सब क्यू की वजह से हुआ है। उसकी लेट बताने पर वान जल्दबाजी में अपनी बुक को गाड़ी में ही छोड़ आया है और इसलिए उसने ये सब कुछ किया। अब वो क्यू को ब्लेम करने लगता है। क्यू को इस बात से गुस्सा आता है और वो वान की पिटाई कर देता है। अब तभी स्कूल की घंटी बज जाती है और टाइम रुक जाता है। अब इवान ऑन के हाथ से उस बुक को ले लेता है और ऑन की मौत हो जाती है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अगले दिन क्यू क्लास में अकेला था। हमें दिखाया जाता है कि जब क्यू ऑन की बुक ढूंढ रहा था तो नॉर्थ टेन से पूछता है कि क्या उसके और क्यू के बीच कुछ चल रहा है और क्या वो क्यू को पसंद करती है। तो टेन बताती है कि क्यू उसे पसंद करता है और टेन बस उसका इस्तेमाल करती है ताकि वो लोग सेफ रहे और क्यू इस बात को सुन लेता है और वो बहुत ज्यादा दुखी होता है। फिर अगले दिन क्यू स्कूल में पहुंचकर बोर्ड पर जो नाम लिखा था उसे मिटा देता है और वो सबको गलत नाम भेज देता है। और स्कूल में अब घंटी बजने के बाद स्पिरिट आकर उन सभी पर हमला कर देती है और उन सब लोगों को एक एक करके बेरहमी से मार देती है। और यहाँ पर हमें विटाया को दिखाया जाता है जो नॉर्थ को मारता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि नॉर्थ और टेन ने ही विटाया की बुक चोरी की थी क्योंकि वो दोनों विटाया को पसंद नहीं करते थे और उन्हें यकीन नहीं था कि क्लास में कोई घोस्ट है, इसलिए वो इस बात का पता लगाना चाहते थे और इसी वजह से विटाया की मौत हो गई थी। और अब इस क्लास में सारे स्टूडेंट की मौत हो जाती है और क्यू उनमें अकेला बचता है, लेकिन उनकी मौत के बाद भी किसी को उनके बारे में कुछ याद नहीं होता। इसके बाद हमें बताया जाता है कि इस क्लास सिक्स फोर में एक टीचर ने मेंटल ब्रेकडाउन के कारण उसी क्लास के सारे स्टूडेंट्स को मारकर बाद में खुद को भी मार लिया था, लेकिन इसका रीजन किसी को नहीं पता। और तब से उस क्लास में उस मैडम की स्पिरिट भटकती है और इन सब चीजों को काफी साल बीत जाने के कारण लोगों को लगता था कि ये बस एक मिथ है, लेकिन ब्लैक बोर्ड पर लिखे हुए किसी भी बुक को कोई भी स्टूडेंट कैरी करना नहीं बोलता था। इसके बाद ये एपिसोड यहाँ पर खत्म हो जाता है। अब हम आते हैं सेकंड एपिसोड पर। इसका नाम है वेंजफुल स्पेल। इस एपिसोड की शुरुआत में हमें एक लड़की दिखाई जाती है जो कि किसी चीज से बचकर भाग रही थी। स्कूल में कोई ऐसा श्रापित स्टोरेज रूम है जहाँ पर कई साल पहले एक लड़की ने सुसाइड किया था क्योंकि उसके ऊपर किसी बुरी आत्मा का श्राप था और अब वो लड़की भी खिड़की से कूदकर खुद को जान से मार देती है। इस लड़की का नाम मिंट था। ये अपने स्कूल में काफी ज्यादा पॉपुलर थी। अब नेक्स्ट डे स्कूल में वहाँ पे दो क्लासमेट मिंट की लाश को बाहर देखकर बहुत ज्यादा डर जाते हैं। मिंट की मौत से स्कूल के अंदर काफी डर का माहौल बन गया था क्योंकि उसके सुसाइड करने का कोई भी रीजन पता नहीं था। दूसरी तरफ एक प्लैंक नाम की लड़की इस घटना के बारे में बहुत देर से सोच रही थी और वो किसी बॉय नाम के लड़के के साथ किसी हॉरर स्क्रिप्ट पर काम कर रही थी और ये दोनों काफी टाइम से एक दूसरे को जानते थे। अब इसी दौरान जिनी नाम की लड़की बॉय को कॉल करती है। इस कॉल को प्लैंक देख लेती है और वो बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करने लगती है। उस वक्त जिनी ने जानबूझकर बॉय को कॉल किया था ताकि प्लैंक उससे दूर रह सके। अब प्लैंक अपने घर चली जाती है। बॉय उस समय उसे कॉल करने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वो उसके कॉल का कोई आंसर नहीं करती। नेक्स्ट डे प्लैंक को स्कूल जाते समय जिनी मिलती है और जिनी उसको जलाने के लिए उससे कहती है कि वो बॉय के साथ पहले रिलेशनशिप में रह चुकी थी और ये बात सुनकर प्लैंक को बहुत गुस्सा आता है। उसके बाद प्लैंक स्कूल के उस स्टोरेज रूम में होती है जो कि श्रापित है। प्लैंक को वहाँ पर किसी की आवाज आती है जो कि उसके नाम को बहुत जोर जोर से पुकार रहा था। वो उस आवाज का पीछा करती है और उसे स्टोरेज रूम की छत में एक बॉक्स मिलता है जिसमें कई सारे स्कूल स्टूडेंट्स की तस्वीरें थी। उसमें एक चिट्ठी थी जिस पर एक मैसेज लिखा हुआ था कि अगर तुम किसी को श्राप देना चाहती हो तो तुम्हें उस व्यक्ति के नाम को अपने पैरों के नीचे लिखना होगा और उसके बाद चिट्ठी में लिखे इस मंत्र को पढ़ना होगा।
अब प्लैंक जिनी के नाम को अपने पाँव के नीचे लिख लेती है। उसके बाद वो उस मंत्र को पढ़ने लगती है और अब उस श्राप का असर जिनी के ऊपर शुरू होने लगा था। उसको कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगी थी और उसकी कंडीशन बहुत ज्यादा बिगड़ गई थी। उसके कानों से खून आने लगा था। दूसरी तरफ बॉय प्लैंक को ढूंढता ढूंढता उसी स्टोरेज रूम में पहुंच जाता है और वो उससे पूछता है कि वो उसका कॉल क्यों नहीं उठा रही है और वो उससे बताती है कि वो जिनी की वजह से उसका फोन नहीं उठा रही है और बॉय उसे बताता है कि जिनी मेरी बहन है और वो बस तुम्हारे साथ मजाक कर रही थी। और अब उन दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो जाता है। प्लैंक बॉय के साथ अपने घर चली जाती है। वो दोनों साथ में टाइम स्पेंड करते हैं और तभी वो प्लैंक के पैर में जिनी का नाम देखता है और वो ये देखकर सीधा जिनी के पास जाता है और श्राप की वजह से जिनी की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी थी। उसके कान उसके शरीर से अलग हो चुके थे। अब ये सब कुछ जिनी से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता और वो खुद को जान से मार देती है। और अब बॉय अपनी बहन को मरा हुआ देखकर बहुत टूट जाता है। प्लैंक को अपनी गलती का एहसास होता है लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। वो जिनी का नाम अपने पैरों से हटा देती है और रात के समय उसे किसी की मौजूदगी का एहसास होता है और जिनी का नाम फिर से उसके पैर में आ जाता है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। और अब प्लैंक को उस श्राप को खत्म करने के लिए उस श्रापित बॉक्स को जलाना होगा और वो सीधा स्टोरेज रूम जाती है और इस दौरान उसका एक पैर बहुत ज्यादा सूज जाता है, जिसके कारण मजबूरन उसे उस पैर को काटना पड़ता है। उसके बाद वो उस बॉक्स को ढूंढने की कोशिश करती है लेकिन वो बॉक्स वहाँ पर नहीं था और फिर पीछे से जिनी की आत्मा उस पर हमला कर देती है। जिनी अपने हाथ को प्लैंक के पैर के घाव में घुसा देती है, जिसके कारण प्लैंक पास में पड़े किसी नुकीली चीज से अपने पैर को पूरी तरह से काट डालती है और ज्यादा खून बहने की वजह से प्लैंक की वहीं पर मौत हो जाती है। जिनी के हमला करने के दौरान प्लैंक ने लाइव रिकॉर्डिंग में ये कन्फेस कर लिया था कि उसकी वजह से ही जिनी और मिंट की मौत हुई थी और यहाँ पर प्लैंक की सच्चाई सबके सामने आ गई थी। और अब हमें आखिरी में पता चलता है कि प्लैंक के ऊपर वो श्राप बॉय ने चढ़ाया था। बॉय ने प्लैंक से मिलते समय उस बॉक्स को स्टोरेज रूम में देख लिया था और जब उसने प्लैंक के पैर में जिनी का नाम देखा तो वो सब कुछ समझ गया और उसने अपनी बहन का बदला लेने के लिए प्लैंक के ऊपर श्राप चढ़ाया। और अब अपना बदला पूरा करने के बाद वो उस बॉक्स को उसी जगह पर वापस रख देता है और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। अब थर्ड एपिसोड का नाम है ब्यूटीफुल और इसका पूरा फोकस एक एम नाम की लड़की पर किया जाता है जो अपने स्कूल की सबसे सुंदर लड़की डायो जैसा बनना चाहती थी। डायो स्कूल में काफी ज्यादा पॉपुलर थी, वो बहुत सुंदर थी और स्कूल में सभी लोग उससे बहुत ही अच्छे से पेश आते थे। अब एम इंटरनेट पर खूबसूरत होने से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स को सर्च करने की कोशिश करती है लेकिन वहाँ से उसे ऐसा कुछ भी पता नहीं चलता। अब एक रात एम अपने पीसी में कोई अजीब से मैसेज को नोटिस करती है जिसमें लिखा था कि अगर तुम सुंदर बनना चाहती हो तो तुम्हें हमारे सीक्रेट को सबसे छुपा कर रखना होगा और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम अपना सब कुछ खो दोगी। और उस समय एन बिना सोचे समझे इस कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेती है। उसके तुरंत बाद ही उसे अपने घर के दरवाजे के बाहर एक पार्सल मिलता है। इसमें एक लिक्विड था जिसे वो बिना सोचे समझे पी लेती है और उसे पीने के बाद अब एम का चेहरा पूरी तरह से बदल जाता है और अब वो स्कूल की सबसे खूबसूरत लड़की बन चुकी थी।
सारे स्टूडेंट्स एम को देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। अब डायो भी उसे देखकर बहुत इनसिक्योर फील कर रही थी। अब एम अपने वादे को भूलते हुए कॉल पर किसी लड़की को इसकी सच्चाई बताने वाली थी और तभी एम के साथ कोई अजीब सी घटना होती है और वो उस कॉल को तुरंत काट देती है। अब वो समझ चुकी थी कि वो किसी को भी इस सीक्रेट के बारे में नहीं बता सकती। अब डायो एम के पास जाकर उस राज को जानने की कोशिश करती है, लेकिन वो उसे कुछ भी नहीं बताती। अब घर पहुंचते समय वो नोटिस करती है कि उसके मुंह से काफी खून निकल रहा है। इसके बाद डायो अपने फोटोशूट के दौरान एम को वहां पर आते हुए देखती है, क्योंकि स्कूल वालों ने एम की सुंदरता की वजह से उसे फोटोशूट के लिए इनवाइट किया था और डायो को ये देखकर बहुत जलन होती है। अब डायो किसी भी तरह से एम की खूबसूरती के राज को जानना चाहती थी और वो एम के बैग की तलाशी लेती है, लेकिन उसे वहाँ से कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन तभी डायो अपने स्कूल की खिड़की के बाहर एम को देखती है, जो कि किसी मरी हुई बिल्ली की डेड बॉडी को अपने लंच बॉक्स में पैक कर रही थी और वो उसकी इस हरकत को अपने फोन के कैमरे में कैद कर लेती है और उसके बाद वो एम का उसके घर तक पीछा करती है, लेकिन उसे वहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं मिलता जिससे वो उस राज को जान सके। उसके बाद उसने एम के कमरे के पास एक रूम को किराए पर ले लिया था ताकि वो उस पर नजर रख सके। उसके बाद एम का बिहेवियर चेंज हो रहा था, जिसके कारण उसने एक सिक्योरिटी गार्ड पर हमला कर दिया था। अब अगले दिन डायो अपने फेस पर पिंपल्स देखती है और एम ने डायो के लिए एक लेटर छोड़ा था जिसमें वो डायो को उससे दूर रहने की चेतावनी देती है और वो गुस्से में एम के पास जाकर उससे मारपीट करने लगती है और उनके प्रिंसिपल उन दोनों को अपने ऑफिस में बुलाकर इस मामले को सुलझाने के लिए कहते हैं। अब डायो एम को ब्लैकमेल करने की भी कोशिश करती है उस वीडियो को दिखाकर और वो डायो से कहती है कि मैं तुम्हें इस राज के बारे में नहीं बता सकती, लेकिन मैं तुम्हें उस जगह पर लेकर जा सकती हूँ जिसका इस्तेमाल करके मैंने इस खूबसूरती को हासिल किया है, लेकिन उसकी तुम्हें बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। और वो उसकी कंडीशन को एक्सेप्ट करके उसके साथ उसके घर की तरफ चली जाती है और उस समय एम के घर पर कई सारे जानवरों की लाशें पड़ी हुई थी और वो उसे बताती है कि इस खूबसूरती को पाने के लिए उसने कई सारी अजीब सी कंडीशंस को पूरा करना पड़ा था, इसलिए तुम अभी भी पीछे हट सकती हो। लेकिन वो फिर भी एम से उस राज के बारे में जानने की जिद करती है और एम उसे अपनी अलमारी की तरफ इशारा करती है और वहाँ पर वही बॉटल पड़ी हुई थी और उस समय अब डायो बिना सोचे समझे उस बॉटल से लिक्विड पी लेती है, जिसके कारण एम का सर धड़ से अलग हो जाता है क्योंकि उसने इनडायरेक्टली अपने प्रॉमिस को तोड़ दिया था। और अब दूसरी तरफ डायो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत बन चुकी थी, लेकिन तभी वो एम के कटे हुए सर को देखती है और उसे देखकर वो बहुत डर जाती है और एम के फ्रिज में उसे सिक्योरिटी गार्ड की बॉडी पड़ी हुई थी। अब एम उससे कहती है कि इस खूबसूरती के बदले तुम्हें बहुत सारे कंडीशंस को पूरा करना होगा और तुम्हें एक नरभक्षी की जिंदगी जीनी होगी और तुम इस चीज को कंट्रोल नहीं कर सकती। अब उस समय डायो को किसी बच्चे की स्मेल आती है और वो बच्चा उस बिल्डिंग के ओनर के पेट में था और वो औरत उस समय एम के कमरे में चली जाती है। इस एपिसोड को यहीं पर खत्म कर दिया जाता है। अब फोर्थ एपिसोड का नाम होता है द बुक ऑफ कॉर्पसेस।
इस कहानी का मेन फोकस जाइपॉन नाम की स्टूडेंट पर किया जाता है, जो कि उस टाइम कॉप और उसके ग्रुप से बचकर वो किसी लाइब्रेरी में छुपी हुई थी, क्योंकि कॉप और उसका ग्रुप अक्सर दूसरे बच्चों को क्लास में बुली किया करते थे और साइपॉन ने उनकी कंप्लेन स्कूल के प्रिंसिपल को कर दी थी। अब इसलिए वो ग्रुप उसे ढूंढता हुआ लाइब्रेरी में पहुंच जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर उस जगह की लाइब्रेरियन आ जाती है। अब काफ और उनके ग्रुप को वहाँ से जाना पड़ता है और इनका नाम मिस नेरिन था, जो कि काफी समय से यहाँ पे लाइब्रेरियन का काम कर रही थी। अब साइपॉन को इस लाइब्रेरी में एक अजीब सी किताब मिलती है और वो यहीं पर ऊपर छत पर नोटिस करती है जहाँ पर पानी की लीकेज हो रही थी और वो उस किताब को उसी जगह पर उस टाइम रख देती है। और साइपॉन मिस नेरिन से स्कूल में एक टीचर के बारे में पूछती है जो कि पिछले कई दिनों से मिसिंग था और उन लोगों का मानना था कि उस टीचर को आखिरी बार इसी लाइब्रेरी में देखा गया था। मिस नेरिन का कहना था कि लोग समझते हैं कि उस टीचर की मौत लाइब्रेरी में हुई थी, लेकिन वो सिर्फ लोगों का एक अनुमान था और किसी के पास भी इसका कोई सबूत नहीं है। उसके बाद मिस नारिन साइपॉन को इस स्कूल में चर्चित एक कहानी के बारे में बताती है। वो बात आज से 20 साल पहले की थी, जब प्लेपॉन नाम की एक लड़की को उसके स्कूल फ्रेंड्स ने मजाक मजाक में एक टॉयलेट में लॉक कर दिया था। उस समय उन स्टूडेंट्स के अलावा किसी को भी इसके बारे में पता नहीं था, जिसके कारण प्लोपॉन 3 महीने तक वहाँ पर बंद रही थी, क्योंकि उस जगह पर कोई भी आता जाता नहीं था और इसकी वजह से इस फ्रस्ट्रेशन के चलते उसने वहाँ पर सुसाइड कर लिया था। अब साइपॉन को उस लड़की के बारे में जानकर बहुत बुरा लगता है। अब अगले दिन साइपॉन उसी टॉयलेट में जाती है जहाँ पर उस लड़की ने सुसाइड किया था और उस समय कॉप अपने ग्रुप के साथ वहाँ पर आकर साइपॉन को बुली करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद वो लोग साइपॉन को उसी टॉयलेट में लॉक करके वहाँ से चले जाते हैं और साइपॉन वहाँ पर उस लड़की की स्पिरिट को महसूस कर पा रही थी और वो बहुत ज्यादा डर गई थी। लेकिन तभी मिस नारिन वहाँ सही समय पर पहुंचकर टॉयलेट का गेट खोल देती हैं और साइपॉन वहाँ से बिना कुछ कहे चली जाती है और वो घर पहुंचकर अपने स्कूल बैग में उसी किताब को देखती है जो उसने लाइब्रेरी में देखी थी और वो उस बुक को पढ़ती है और बुक पढ़ते पढ़ते वो खुद को उसी टाइम लाइन में देखती है जहाँ पर प्लोपॉन की क्लासमेट्स ने उसके बर्थडे वाले दिन उसको उस टॉयलेट में बेइज्जती करते हुए बंद कर दिया था, जिसके बाद उसने उस जगह पर तड़प कर अपनी जान दे दी थी। वो उस कहानी को पढ़ते समय काफी शॉक्ड हो चुकी थी क्योंकि वो खुद को उसके जैसा समझने लगी थी। उसके बाद वो मिस नारायण से पूछती है कि उस हादसे के बाद उन लड़कियों का क्या हुआ था जिन्होंने उसे बुली किया था। उसके बाद वो उन्हें बताती है कि उस मर्डर के अपराध में उन सबको पुलिस इंटेरोगेशन में रखा गया था, जहां पर उन लड़कियों ने पुलिस सेल में ही एक दूसरे को जान से मार दिया था। र्यूमर्स की माने तो उन लड़कियों की मौत बिल्कुल उसी तरीके से हुई थी जिस तरह से प्लेपोन ने मरने से पहले उस बुक में विश मांगी थी और अब साइपॉन अपनी क्लास के समय उसी बुक के बारे में सोच रही थी, जिसके कारण उसने उस बुक में कॉफ के बारे में कुछ गलत लिख दिया था और वो किताब उस समय कॉफ के हाथों में लग चुकी थी, जहां पर उसने कॉफ की मौत की विश मांगी थी। हालांकि वो विश अभी तक कंप्लीट नहीं हुई थी और कॉफ अपने ग्रुप के साथ मिलकर साइपॉन को काफी बुली करती है और सबके सामने उसके बाल काट देती है। अब साइपॉन के अंदर काफी ज्यादा गुस्सा भर चुका था, जिसके कारण उसने बदला लेने के लिए उस बुक में अपनी विश को कंप्लीट कर दिया था और अब रात के समय साइपॉन अपने सामने कॉफ को देखती है जो कि खुद को चोट पहुंचाने की कोशिश कर रही थी और उसके विश के अकॉर्डिंग उसने सबके सामने वहां पर सुसाइड कर लिया था। अब साइपॉन बहुत ज्यादा डर गई थी क्योंकि उसने उस बुक को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लिया था। अब वो लाइब्रेरी में उस शापित किताब को ढूंढने की कोशिश भी करती है। अब उसी लाइब्रेरी की छत से उसी टीचर की बॉडी गिरती है जो कि पिछले कई दिनों से मिसिंग था, जिसके कारण वो समझ जाती है कि उस टीचर को मिस नैरिन ने ही मारा था। और अब नैरन साइपॉन को अपनी कहानी का राज बताती है। अब ये बात तब की थी जब मिस नैरिन ने इस कॉलेज को ज्वाइन किया था और उस टीचर ने मिस नैरिन को अकेला देखकर उसके साथ जबरदस्ती की थी और वो इस घटना के बाद बहुत ज्यादा टूट चुकी थी। लेकिन तभी एक दिन मिस नैरन को उस बुक के बारे में पता चला था, जिसके कारण अपना बदला लेने के लिए मिस नैरन ने उस किताब के साथ सौदा किया था। मिस नैरन की पूरी बॉडी उस शैतान के कब्जे में आ चुकी थी क्योंकि उस बुक से विश मांगने के बदले में मिस नैरन को ये कीमत चुकानी पड़ी थी। और अब मिस नारन अपने असली रूप में आकर साइपॉन को भी जान से मार डालती है क्योंकि उसने भी किसी की मौत की विश उस किताब से मांगी थी। अब हम एंडिंग में देखते हैं कि उस शैतान ने साइपॉन की बॉडी को पूरी तरह से ले लिया था और अब उसका अगला शिकार स्कूल की नई लड़की होने वाली थी। और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। सो गाइस, हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.